और चलिए रुक कर लेते हैं Jharkhand का। Jharkhand में कोरोना का कहर लगातार जारी है। Jharkhand में 6323 नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं कोरोना के, जबकि 159 कोरोना संक्रमितों की मौत हो चुकी है 24 घंटे के भीतर में। इसके साथ ही Jharkhand में कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या बढ़कर 2,39,734 हो गई है और अभी 58,437 मामले एक्टिव बताए जा रहे हैं। अब तक 1,78,468 कोरोना संक्रमित ठीक हो चुके हैं और राज्य में अब तक 2,829 कोरोना संक्रमितों की मौत हो चुकी है। राजधानी रांची की बात कर लेते हैं तो यहाँ 24 घंटे में 1377 कोरोना पॉजिटिव के केस सामने आए हैं। और Jharkhand में कोरोना का मीटर क्या कुछ कहता है, Jharkhand में कैसे संक्रमण पैर पसार रहा है, मेरे सहयोगी जुड़ चुके हैं मेरे साथ ज्यादा जानकारी के साथ। अभी फिलहाल वहां पर कोरोना की क्या रफ्तार है, सरकार के कदम उठा रही है और अस्पतालों की क्या स्थिति है?
माने देखिए, अगर राजधानी रांची सहित पूरे Jharkhand की बात करें तो संक्रमण का दायरा जो है वो लगातार बढ़ रहा है और बीते 20 दिनों से जो आंकड़ा है वो 1000 से नीचे का नहीं हुआ है, यानी हर रोज़ 1000 से ज़्यादा लोग संक्रमित पाए जा रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन दूसरी तरफ गवर्नमेंट की जो कोशिशें हैं वो भी युद्ध स्तर पर चल रही हैं। अभी Jharkhand में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का दूसरा फेज चल रहा है। इस फेज के तहत कुछ पाबंदियाँ सख्त की गई हैं और लोगों को बगैर ज़रूरत घरों से बाहर आने की इजाज़त नहीं है।
जी।
हम अभी अल्बर्ट एक्का चौक पर मौजूद हैं, एक तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। अमूमन इस जगह पर काफ़ी भीड़ भाड़ होता है, काफ़ी भीड़ भाड़ वाला इलाका है ये, लेकिन जब से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है उसके बाद जो है वो भीड़ में काफ़ी ज़्यादा कमी देखी जा रही है और कोई भी लोग बगैर ज़रूरत के अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं।
हम्म।
हालांकि ये नज़ारा अभी सुबह का है, लेकिन 2 बजे के बाद ये बिल्कुल ही पूरे तरीके से ये जो सड़कें हैं वो सन्नाटे में तब्दील हो जाएगी, क्योंकि सरकार के द्वारा ये आदेश जारी किया गया है कि जो भी ज़रूरी दुकानें हैं वो सिर्फ 2 बजे तक खुली रहेंगी और 2 बजे के बाद तमाम दुकानों को भी बंद कर दिया जाएगा। सिर्फ मेडिकल स्टोर छोड़ के तमाम दुकानें बंद की जाएंगी। तो उसके बाद जो भी मूवमेंट सड़कों पर होता है तो बैरिकेटिंग भी विभिन्न सड़कों पर लगाई गई है और जब भी 2 बजे के बाद यानी 3 बजे के बाद अगर कह सकें कि जब मूवमेंट होता है लोगों का तो मूवमेंट क्वेश्चन किए जाते हैं, यानी जो पुलिस प्रशासन मौके पर मौजूद होती है वो लोगों से ये जानने की कोशिश करती है कि आखिर वो सड़कों पर क्यों निकले हैं और अगर संतोषजनक जवाब नहीं होता है तो फिर फाइन भी काटने का प्रावधान जो है वो चल रहा है, यानी फाइन्स भी काटे जा रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि लगातार कोशिशें हैं जिस तरीके से कि जो संक्रमण का दायरा है, संक्रमण का चेन है, उस चेन को तोड़ा जा सके।
हम्म।
हालांकि ये वक्त लगेगा क्योंकि स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का आज दूसरा सप्ताह है, ये आगे इस सप्ताह में खत्म हो जाएगा, लेकिन कोशिश है कि इस चेन को तोड़ा जाए और चेन को तोड़ने के लिए सबसे अहम जो चीज़ है कि लोगों को एक दूसरे से कांटेक्ट नहीं बनाना होगा।
अच्छा, मेरा आपसे सवाल ये रहेगा कि जिस तरीके से आपने ये बताया कि देखिए गाइडलाइंस का पालन किया जा रहा है और सरकार भी कहीं ना कहीं एक्टिव नजर आ रही है, बेड की जो कमी है उसको दूर करने की कोशिश की जा रही है, ऑक्सीजन गैस की सिलेंडर की जो कमी है उसकी उस कमी को दूर करने की कोशिश की जा रही है, तो लेकिन उसके बावजूद भी संक्रमण की जो रफ्तार है उस पर लगाम नहीं लग रही, तो आखिर कमी कहाँ नजर आ रही है?
मैंने देखिए, अगर कोशिशों की बात करें तो यकीनन सरकार की कोशिशें काफ़ी कायदे से चल रही हैं और लोगों की जागरूकता भी देखने को नजर आ रही है।
जी। हम्म
लेकिन जिस तरीके से अगर 2 सप्ताह पहले की बात करें तो 2 सप्ताह पहले कुछ भी पाबंदियां नहीं थी, लोग बेधड़क सड़कों पर बेतरतीब तरीके से निकल जाते थे, बड़े बड़े फंक्शंस, बड़ी बड़ी पार्टियां हो रही थी, तो कहीं ना कहीं उन पार्टियों का असर, उन भीड़ भाड़ में इलाकों में लोग पहुंचते थे, सब्जी की खरीदारी करते थे, तमाम चीज़ों की खरीदारी करते थे। उसके बाद जब संक्रमण का दायरा बढ़ने लगा, जब आंकड़े बढ़ने लगे, तब सरकार ने लॉकडाउन लगाया, जो स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के तौर पर देखा जाता है।
हम्म हम्म
तो जो कॉन्टैक्ट पहले के टाइम पे हुए थे, कहीं ना कहीं उसका असर अब देखने को मिल रहा है।
हाँ
इसीलिए जो भी लोग टेस्ट करा रहे हैं तो टेस्ट में संक्रमित पाए जा रहे हैं। तो अब जब लॉकडाउन बढ़ाया गया है, यानी 2 सप्ताह के लिए तमाम चीजों को एक दूसरे से दूर रखा गया है, लोगों को घर से निकलने की मनाही।
जी बिल्कुल, लॉकडाउन बढ़ाया गया है। इस लॉकडाउन बढ़ाने का असर धरातल पर कितना देखने को मिलेगा, ये एक महत्वपूर्ण सवाल रहेगा। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए। और यहाँ रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटते हैं।